बिहार के समस्ति पुर्जिले के असाडी गाउ में पुलीस की गाडियों और थाने में आग जनी की कोशिश के दोरान प्रदर्शनकारियों पर पुलीस की फाइरिंग में एक प्रदर्शनकारी की मौत हो गई जबकि 6 लोग जखमी हो गए हैं दरसल ये लोग बुधवार को अग्यात बदमाशो द्वारा एक दवा कारोबारी की हत्या के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे पुलीस के मुताबिक प्रदर्शनकारियों ने पुलीस की 8 गाडियों को आग के हवाले कर दिया और थाने को आग लगानी की कोशिश की जिसके बाद पुलीस ने भीड को तितर बितर करने के लिए फाइरिंग की इस फाइरिंग में कई प्रदर्शनकारी घायल हो गए पुलीस के तीन जवान और एक प्रशासनिक अधिकारी भी इस दौरान घायल हो गए है बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार ने इस घटना को दुखत बताते हुए प्रमंडल आयुक्त और पुलीस उपमहानी रीक्षक को घटना स्थल पर जाकर मुआयना कर रिपोर्ट सौपने को कहा है